Hello Dear Aspirant, Welcome to Education with DB Sir और आज एक बहुत ही बड़ा अमेजिंग वीडियो डाला जा रहा है जो की SSB का जो एक्जाम हुआ था उसका कॉट ओफ के बारे में है पहले तो एक कॉट ओफ हमने डाला हुआ है लेकिन ये जो कॉट ओफ है ये फाइनल कॉट ओफ है और ये कॉट ओफ बहुत ही मेहनत से बहुत ही बारीती से किया जा रहा है क्योंकि इसमें तीन पारामिटर को जादातर हमने इनकलूड किया है जो की Google सर्भे हमने किया था Google सर्भे में जो डाटा आया है उसी के आधार पर ये बना है उसके साथ साथ जो successful candidate हुए है या जो candidate भाइबा appear किये और unsuccessful हुए उन्ही candidate का भी हमने राय लिया है उन्ही candidate से भी information लिया है और तीसरा जो है subject expertise क्योंकि मैं education subject से relate करता हूँ तो मुझे education के question pattern के बारे मैं clear मालूम है कैसा questions आया था कितना hard spot था ये सारा कुछ मुझे मालूम है लेकिन बाकी subject में मैं expert नहीं हूँ इसलिए मुझे subject expert को consult करना पड़ा क्योंकि subject expert ही बता सकते है कि question का pattern कैसा था cut off easy cut off high जाएगा या cut off low जाएगा वो ही अच्छे से बता सकते है तो ये तीनों criteria को हमने मद्दे नजर रखते हुए ये cut off निकाला है I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो चलिए वीडियो को start करते है तो चलिए हमारे subject education से ही पहला start करते है जैसे कि आपको मालूम है कि education का जो advertisement हुआ था वो 51 पोस्ट का था और SSB ने H promise इसका तीन गुना वरिफिकेशन के लिए बुलाया था इसका तीन गुना तो हो जाएगा 153 लेकिन इसमें इन्होंने क्या किया कि PWD केटेगरी में 17 candidate पहले 16 बुलाया था फिर extra 1 मिला के इन्होंने 17 candidate बुलाया तो उनको 17 मिक्स होई आएगा तो 170 का सब्सक्रा के लिए बुलाया तो आप यह देख सकते हैं सारे केटेगरी होई है तो इन में से कितने सिलेक्ट हुये ना ओनली 48 सिलेक्ट हुये जैसे कि आप देख पा रहे है 26 जैनराल सेट था और उसमें से 23 सिलेक्ट हुये 6 OBC Seed था उसमें से 6 सिलेक्ट हुए है SC का 8 था 8 सिलेक्ट हुए ST का 11 था 11 सिलेक्ट हुए लेकिन ये जो 3 रहे गए है ये 3 यहां पर सिलेक्ट होंगे PWD केटेगरी का सिलेक्ट होंगे लेकिन अभी तक उनका result नहीं आया है क्योंकि उनका कुछ verification इसू चल रहा है तो ये जो हो गया ये तो हो गया selected candidate तो cut off कितना गया होगा ये जो cut off हमने बताया है ये cut off है verification के लिए या फिर भाइबा के लिए पहले कितना cut off गया है ये हो गया verification के लिए या फिर भाइबा के लिए और ये हो गया final cutoff तो ये जो cutoff है आप देख सकते है general का था 100 से 105 के बीच OBC का था 95 से 100 के बीच और SE का था 70 से 80 के बीच और ST का था 70 से 80 के बीच और PWD category जो थे उनका था 65 से 75 के बीच और जो final cutoff निकला है ये देखिए final cutoff general का 115 से 120 ऐसे भी candidate है जो की 110 mark लाए थे 100 mark लाए थे paper में, written में और emphil किया था 10 तो 110 mark भी लाए थे UR category में उनका selection नहीं हुआ है इड मींस थोड़ा सा इससे उपर cutoff गया है मींस 115 से 120 गया है OBC का हम ऐसे भी calculate कर सकते है 110 से 115 गया होगा क्योंकि 104 वाले candidate भी select नहीं हुए है मतलब इससे भी थोड़ा सा उपर गया है मतलब 110 से 115 गया होगा फिर SC का आप देख सकते है SC का 95 से 105 के बीज गया होगा और ST का 95 से 105 ओके 105 तो यह हो गया education का और यहां पर सबसे बड़ी बात यह है कि आप देखिए 51 पोस्ट था select कितने हो रहे है 48 बुलाया कितना था 170 आप calculate कर सकते है 120 candidate select नहीं हुए है मतलब आप हिसाब करके देखिए 170 से 120 candidate select नहीं हुए है मतलब select ना होने के chances कितना ज़ादा है और select होने के chances कितना कितना कम है 48 candidate ही select होए है 170 मैं से ओके तो जो भी नयाई बंदे है या फिर भी successfully इस exam को clear नहीं कर पाए है वो मायूस ना हो वो फिर से prepare करे और इस cut off को आप मद्दे नजर रखते हुए जो next exam है उस next exam की आप तयारी किए यहाँ पर जैसे 120 तक cut off गया है तो आप ऐसे तयारी कीजेगी 120 से भी उपर mark ला सकी तो यह हो गया education subject का फिर यह है anthropology का anthropology का total post था 11 advertisement हुआ था verification के लिए बुलाया गया था 49 post भाइबा के लिए बुलाया गया था 48 post लेकिन उन में से select हुए है 11 post जितना था उतना select हुए 6 में से 6 select हुए है 1 में से 1 2 में से 2 यहाँ पर भी 2 में से 2 select हुए है जितना था उतना ही select हुए है एक भी कम नहीं हुए है और यह जो cut off दिया गया है यह cut off था भाइबा के लिए तो General का था 100 से 110, OBC का था 100 से 110, SC का था 80 से 90, SC का 80 से 90 और ST का 75 से 80 और PWD केटेगरी का जो था 65 से 70 लेकिन जो Final Cutoff आया है थोड़ा Size से High गया है जैसे कि 115 से 120 क्योंकि आप ऐसे भी देख सकते हैं 48 Candidate थे इसमें से Cable और Cable 11 Candidate ही सिलेक्ट होंगे मतलब 38 Candidate सिलेक्ट नहीं होंगे तो Top Level के जो बच्चे होंगे वही तो सिलेक्ट होंगे न General Category था उसका Cutoff गया है 115 से 120, OBC का गया है 110 से 115, SC का गया है 105 से 110, ST का भी सेम ही लगभग गया है 105 से 110 यह है Anthropology का फिर है Botanica, Botanica आप देख सकते हैं 49 Post के लिए Advertisement हुआ था 24, 6, 8 and 11 लेकिन Verification के लिए बुलाया गया था 131 उसमें से भाइबा के लिए बुलाया गया 130 ओके लेकिन Select कितना हुए 49 Select हुए जितना था उतना Select हुए 24 मैं से 24, 6 मैं से 6, 8 मैं से 8, 11 मैं से 11 तो यह जो Cut Off दिया गया है यह Cut Off किसका Cut Off है ना यह भाइबा के लिए Cut Off है ओके लेकिन Final जो भाइबा होने के बाद जो Final Cut Off निकलता है यह है तो यह जो Cut Off निकला गया है यह जो मार्क हम ज़्यादा देख रहे है कियों देख रहे है ना कितने Candidate Select हो रहे है 130 मैं से आप Select कर रहे हो कितना 49 तो कितना Candidate Select नहीं होंगे आप ऐसे देख सकते है कि 81 Candidate सिलेक्ट नहीं होंगे मतलब जो Highest Top Level के बच्चे होंगे वही तो सिलेक्ट होंगे ना तो यह इसका Cut Off 115 से 120C गया है जेनरल का OBC का 110 से 115 SC का 105 से 110 और ST का भी 105 से 110 ही गया है यह है Final Cut Off ओके फिर जो Chemistry का है Chemistry का भी आप देख सकते है कि Total Post था 60 Post Verification के लिए बुलाया गया था 142 भाइबा के लिए बुलाया गया 137 सिलेक्ट होए है 53 मतलब 7 Candidate सिलेक्ट नहीं होए है ओके और वह 7 Candidate सायत PWD के टेगरी से बिलंग करेंगे या तो भैकेंट भी रह सकता है तो जो Cut Up गया था भाइबा के लिए यह आप देख सकते है 90 से 100 गया था General का OBC का 90 से 95, SC का 75 से 80, ST का 75 से 80 और PWD का भी जो गया है थोड़ा सा उपर गया है 75 से 80 लेकिन जो Final Cut Up बना है थोड़ा सा हाइक किया गया है 105 से 110 General का 95 से 105 यह है OBC का 90 से 100 यह है SC का 90 से 100, ST का और PWD का 85 से 90 का गया है फिर है Commerce जो की सबसे Demanding Subject है सबसे ज्यादा Vacancy वाला Subject है Commerce में था 134 Vacancy आया था General का 66, OBC का 15, SC का 22, ST का 31 Verification के लिए इनको बुलाया था इसका लगभक 3 गुना यह है 324 Candidate को बुलाया गया था भाइबा के लिए बुलाया गया 317 Candidate को लेकिन Select कितने हुए है Select हुए है Only 126 मतलब इसमें भी आप देखिए 6 Candidate Select नहीं हुए यह 6 Candidate PWD केटेगरी से बिलों करेंगे ओके तो यह है भाइबा के लिए जो Cut-Off पहले दिया गया था यह है General का था 75 से 80 OBC का भी 75 से 80 और SC का 61 से 70 ST का भी 65 से 70 के बीच गया है और PWD का 62 70 गया था लेकिन जो Final Cut-Off है यहां से थोड़ा सा High हुआ है General में 100 से 105 OBC में 95 से 100 SC में 90 से 95 और ST में भी 90 से 95 OBC में बहुत सारे Candidate 104 Marks लाए है जैसे कि हम 4-5 Candidate हमको बोल रहे थे OBC का 104 Mark में उनका सिलेक्षन हुआ है बहुत सारे बंदो का On Reserve में 107 वाले Candidate भी सिलेक्ष हुए है 107 इसलिए Cut-Off हमारा क्या है 100 से 105 फिर है Economics Economics का Total Post था 78 36 General, 6 था OBC, SC का 12 और ST का 22 बुलाया गया था 199 Verification के लिए फिर भाइबा के लिए बुलाया गया 192 Candidate लेकिन उसमें से Select हुए कितना 72 Candidate मतलब 6 Candidate Select नहीं हुए है तो वो कौन से केटेगरी होंगे PWD केटेगरी जिनका रेजल बहुत जल आने वाला है तो आप देख सकते है 36 में 36 और ये जो 8 है देखिए 8 Select नहीं हुए इसमें 5 Select हुए है 12 मैंसे 12 यहां पर भी 19 Select हुए मतलब 3 यहां पर भी रह गया है तो बाकी जो 6 रह गया है यहां से 6 वो ले सकते है PWD केटेगरी से तो जो पहला Cut off था भाईबा के लिए ये था 90 से 100 General OBC का हो गया 85 से 95 SC का 60 to 70 ST का 70 to 80 PWD केटेगरी 60 से 70 गया है और इसमें XRBs में भी verified हुए थे जैसे की 65 से 70 मारकी बीज में थे तो Final Cut off जो निकला है Final Cut off 105 से 110 General का गया है 100 से 105 OBC का गया है और 95 से 100 SCST का गया है फिर है Home Science Home Science का Total Post था 13 पोस्ट के लिए Vacancy गया था 13 पोस्ट के लिए Vacancy आया था फिर verification के लिए बुलाया गया था 51 Candidate गा लेकिन भाइबा के लिए बुलाया गया 50 Candidate गा और selection हुए 13 में से 13 selection हुए तो जो पहला Cut off गया था भाइबा के लिए ये है और आप ये देख सकते है ये है Final Cut off तो होम साइंस का ये हो गया Final Cut off फिर है IRPM तो तीन पोस्ट के लिए फरिफिकसन के लिए बुलाया गया थे 8 रा Candidate उसमें से भाइबा के लिए बुलाया गया 12 Candidate और 12 में से Select हुए 3 Candidate तो आप ऐसे देख सकते है कि पहले जो भाइबा के लिए Cut off गया था क्योंकि General Post था बाकी SCST, OBC Post नहीं था PWD, Sportsman और X-Serviceman का भी कुछ लिया गया था उसका भी Cut off दिया गया है लेकिन जो Final Selection हुआ है ना PWD को दिया गया है ना Sportsman को दिया गया है ना X-Serviceman को दिया गया है सिदे General Candidate को ही Appointment दिया गया है फिर आगया Logic और Philosophy का Logic, Philosophy और Education का 25 तारिक तक भाइबा हुआ था तो इसका Post था 73 Post के लिए Advertisement हुआ था भाइबा के लिए भाइबा तो नहीं Verification के लिए बुलाया गया था 170 Candidate इसमें से 168 Candidate का भाइबा हुआ था ओके और भाइबा में Select हुए थे 71 Candidate फिर भी दो Candidate रह गये थे ये भी साइद PWD केटेगरी में होंगे ओके लेकिन Verification में तो कोई PWD केटेगरी को बुलाया नहीं था तो ये दो पुष्ट साइद बेकेंज रहेंगे साइद ये जो है भाइबा के लिए जो कोट अफ निकाला गया था ये है भाइबा के लिए कोट अफ लेकिन ये जो है फाइनल कोट अफ है जैसे कि आप देख पा रहे है 110 से 115 जेनरल का 105 से 110 OBC का SC का 95 से 100 है और ST का भी 95 से 100 है ये हो गया फिलोसोफी का Mathematics जो की सबसे highest कोट अफ किसी subject में गया है तो ये mathematics का ही गया है क्योंकि इसमें से ऐसे ऐसे बंदे है 115 मार्क्स बाले बच्चे भी सिलेक्ट नहीं हुए है बहुत ही strange बात है तो आप समझ सकते है कि Mathematics subject में कितना ज्यादा competition है और कितना हाई मार्क जा रहा है कोटो तो इसका जो vacancy आया था 42 candidate का vacancy आया था और बुलाया गया था verification के लिए 138 का जिन में से 136 candidate को भाईबा के लिए बुलाया गया था और select कितना हुए है 38 मतलब 4 candidate रह गये है और 4 candidate साइद ये तीनो में से हो सकते है क्योंकि PWD जो बुलाया गया था आप देख सकते है 9 PWD 6, Sportsman 1 और Ex-Arvisman 2 मतलब total 9 candidate बुलाये गये थे इस में से ये 4 select होंगे लेकिन ये selection कब दिया जाएगा ना जब तक उनका verification issue खतम ना हो जाए तब तक वो नहीं देंगे तो ये हो गया भायबा के लिए cut off और इसके बाद जो final verification के बाद final भायबा के बाद जो cut off निकाला है ये है final cut off जैसे कि आप देख पा रहे है बहुत ही cut off ज़्यादा गया है जेनरल में 120 से 130, OBC का 110 से 120, SC का गया है sources 110 ओके ये हो गया mathematics का फिर है physics का physics में से भी आप देख सेख़े है physics में से भी बहुत सारी competition थे physics में भी बहुत हाई गया है mark जैसे कि आप देख पा रहे है 42 candidate के लिए advertisement हुआ था और उसमें से 107 candidate के लिए verification 107 candidate को verification के लिए बुलाया गया था और इसमें से 104 candidate को भाईबा के लिए बुलाया गया और 104 में से 40 candidate ही select हो पाई है और 2 candidate रह गये है 2 में से सायद 1 को PWD category में दिया जा सकता है क्योंकि PWD का जो verification हुआ है के बल 1 candidate का हुआ है तो 1 post सायद vacant रह जाएगा सायद तो ये हो गया cut off भाईबा के लिए और भाईबा के बाद जो final cut off निकाला गया है ये है इसमें से आप note करने की बात है ये भी written plus carrier mark ही है इसमें से भाईबा include नहीं है इसमें भी भाईबा include नहीं है फिर हो गया psychology का psychology में भी 24 post का advertisement हुआ था verification के लिए बुलाया गया था 57 candidate लेकिन भाईबा के लिए बुलाया गया 56 और select हुए है 22 तो यहाँ पर भी 2 candidate रहे गये है 2 candidate में से 1 candidate तो फिलब कर लेंगे PWD category से 1 candidate का post back end रहे जाएगा ओके तो ये हो गया भाईबा के लिए cut up और ये हो गया final cut up general के लिए 115 से 125 OBC के लिए 110 से 115 SC के लिए 105 से 110 और ST के लिए 100 से 105 फिर है संस्कृत का ओके संस्कृत में से 20 post के लिए advertisement हुआ था verification के लिए बुलाया गया 71 और भाईबा के लिए बुलाया गया 69 और 69 में से select हुए है 18 candidate और इसी 18 candidate में से दो candidate रहे गए है 20 में से 18 select हुए है मतलब दो candidate रहे गए है ये दो ये तीनों के टेगरी से फिलाव होंगी ये पी डॉबलूडी से हो सकते है या फिर एक सार्विजमें से हो सकते है क्योंकि sportsman तो है ही नहीं ओके तो ये हो गया ये जो cut off है ये भाइबा का cut off है लेकिन ये हो गया final cut off ओके जैसे कि आप देख पार है संस्कृत का final cut off फिर है sociology sociology में ऐसे ऐसे candidate है जो कि 150 प्लस score किये है आप बिलीब नहीं कर पाएंगे 125 प्लस 25 करके 150 प्लस भी score किये है रिटीन में 125 और carrier mark PhD का 25 150 ऐसे भी candidate है ओके तो आप यहाँ पर देख सकते है कि vacancy कितना आया था 15 पोश्ट के लिए vacancy आया था verification के लिए बुलाया गया 59 ओके लगभग 4 गुना देखिए SSB कहता है तीन गुना लेकिन लगभग 4 गुना ओके लगभग 4 गुना बुलाया गया है viva के लिए बुलाया गया था 58 candidate का लेकिन select होए है cable 10 पोश्ट और 5 पोश्ट रहे गया तो 5 पोश्ट इस category से ये fill off करेंगे PWD और एक service man यहाँ पर भी आप देख सकते है कि 4 और 5 candidate यहाँ पर है इनको सायत क्या कर सकते है select कर सकते है लेकिन इनका verification कुछ issue चल रहा है वो verification होने के बाद ही उनका selection list आएगा तो जो cut off गया था भाइबा के लिए ये है cut off भाइबा के लिए और final cut off यह है यह थोड़ा देखिए आप थोड़ा उचा गया है 120 से 130 जेनरल का 115 से 120 OBC का SC का हो गया 110 से 115 ST का भी 110 से 115 गया है स्टाटिस्टिक का बहुत ही कम candidate थे स्टाटिस्टिक से तो हमने ये भी नहीं पाया Google survey पॉम मैं किसी ने participate भी नहीं किया क्योंकि इतना कम post था एक ही candidate select हुए थे आप देख सकते हैं दो post थे verification के लिए एक को ही बुलाया गया था उसी एक को ही भाईबा के लिए बुलाया गया और वो ही select हुए है तो आप देख सकते हैं स्टाटिस्टिक में बहुत ही कम candidate select हुए थे तो जो भी स्टाटिस्टिक सब्जेक्ट का aspirant है पढ़ाही में अच्छे से लग जाओ भाई आपका जब भी बेकेंसी आएगा आपका selection होना लगभग पक्का है अगर आप return clear कर लो तो तो इसका जो cut up हम expect कर रहे थे 110 से 120 और वो ही final cut up है क्योंकि एक candidate ही select हुई है फिर है geology geology का total 61 post के लिए वेकेंसी आया था और 61 के लिए 139 candidate को verification के लिए बुलाया गया था उन में से PAWD category का भी कुछ candidate थे भाईबा के लिए बुलाया गया 134 उसमें भी PAWD category के कुछ aspirant थे और select हुए है 55 मतलब 6 candidate रह गये है ओके 6 candidate रह गये है यह अब देख सकते है तो 6 candidate जो रह गये है एक तो PWD category से fill off कर लेंगे लेकिन बाकी जो 5 रह गये है उनका post vacant ही रह जाएगा तो यह जो marks है यह हो गया भाईबा के लिए यह cut off हो गया भाईबा के लिए लेकिन यह जो है cut off यह है final cut off आप देख सकते है जेनरल का 115 से 120 OBC का 110 से 115 SC का 105 से 110 और ST का 100 से 105 यह है English का English में total advertisement हुआ है post के लिए 159 वेरिफिकसन के लिए बुलाया गया है 434 और भाईबा के लिए बुलाया गया है 413 अभी तो final list जारी नहीं हुआ है इसलिए selected list blank है लेकिन जो भाईबा के लिए बुलाया गया था normal cutoff यह है तो आप average के हिसाब से आप देखेंगे तो general में कितना cutoff जाएगा क्यों कि post बहुत ज़्यादा है 79 post के लिए select होने वाले है तो मेरे हिसाब से 105 से 110 के बीच जाने वाला है यह भाईबा को include करके नहीं है भाईबा को exclude कर गये ओबीजी का भी आप ऐसे सोच सकते हैं कि 95 से 100 के बीच जाने वाला है 95 से 100 के बीच जाने वाला क्योंकि देखिए इतना ज्यादा वेकेंसी कॉमोर्स में था ओके कॉमोर्स में जो बच्चे सिलेक्ट हुए है ऐसे ही मार्क में सिलेक्ट हुए है तो इंगलीज का भी आप ऐसे समझ सकते हैं फिर जो SC केंडिडेट है देखिए इसका लोएस्ट गया है 60 से 70 तो आप फाइनाल ऐसे सोच सकते है कि फाइनाल कम से कम 80 से 90 तो जाएगा ही जाएगा फाइनाल एस्टी का भी आप लगभग लगा सकते है 85 से 90 या 80 से 90 की तरफ आप देख सकते हैं से जोन के हिसाब से आप देख सकते हैं और PWD कैटेगरी जो है आप 70 से 80 की स्कोर को आप देख सकते हैं या फिर sportsman या फिर ex-savisman जो भी है यह आप सेप स्कोर हिसाब से देख स इसलिए इसका थोड़ा सा हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इसका ओके अगर आप और भी सीक्यूर होना चाहते हैं तो यह जो रेंज दिया गया इससे आप फाइव माक्स प्लस कर लिए जैसे कि 105 से 110 है तो आप इसमें 5 मिक्स कर देगी 110 से 115 ओके ऐसे करके आप से जोन मैं जा सकते इसलिए भाइबा को आप अच्छे से प्रिपेर कीजिए और सबसे जो बिबादास्पत सब्जेक्ट है वो है पॉल्टिकल साइंस क्यों मैं बोल रहा हूँ क्योंकि देखिए एडवर्टाइजमेंट हुआता 135 का फेरिफिकसन के लिए बुलाया गया 280 का ओके लेकिन भाइ सिर्पेर उनने 14 को बुलाया फीर उनियोंने 46 को बुलाया ओके टोटेल हो गया 288 और को फाइल देख सकते हैं आप काउंट भी कर सकते हैं 280 केंडिडेट ही है लेकिन बुलाया गया 288 केंडिडेट ओके तो जो भी है यह हो गया भाइबा के लिए कॉट ओके तो जो फाइनाल होगा क्योंकि इसका भी पोस्ट बहुत जादा है तो आप ऐसे अनुमान कर सकते हैं कि 95 से 100 जो है इसका एवरेज स्कोर आप देखेंगे तो 105 या 110 के बीच आ रहा है तो एवरेज स्कोर आएगा 110 से 115 के बीच में जाने वाला है इससे कम नहीं जाएगा ओके ओबीसी का 105 से 110 के बीच जाने वाला है एससी का आप हिसाब करेंगे तो 85 या 90 से 90 से 100 जाने यह सेप स्कोर है ओके 85 तक भी जा सकता है यह जो स्कोर में बता रहा हूं 5 इधर या उधर होने की संभावना है ओके के स्टी का भी आप ले लीजै kidneys हइस्थ बच्चे पर ट लद चला जाता है तो यह है पॉल्टिकल साइंस का तो यह हो गया लगवक शारे अझा I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा Thank you for watching, have a nice day